हेलो फ्यूचर माइनर्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल माइनिंग MYSTERY में। आज मैं आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लाया हूं जो आपको गैस टेस्टिंग एग्जामिनेशन निकालने में या फिर W C L, E C L, S E C L, M C L, किसी का भी माइनिंग सरदार ओवरमैन का एग्जाम हो, माइन गैसेस से एक क्वेश्चन जरूर रहता है और खास करके तो गैस टेस्टिंग में इससे क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Atmospheric gases plus mine gases, मैंने इस टॉपिक को दो भाग में बांट दिया है। पहला एटमॉस्फेरिक गैसेस हम लोग देखेंगे जो तीन होता है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद जो माइन गैसेस मेनली जो आठ नौ माइन गैसेस मिलता है अंडरग्राउंड माइंस के अंदर, उसको देखेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला हमारा एटमॉस्फेरिक गैस है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 1.1। अब स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होता है ये जान लीजिए आप लोग। स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है उस हवा का वजन, मतलब उस ऑक्सीजन का, उस गैस का वजन। ठीक है, तो इसका हम लोग वजन कैसे निकालते हैं, कैसे देखते हैं कि कौन सा गैस भारी है या फिर कौन सा गैस हल्का है। ठीक है, तो इसमें हम लोग देखते हैं कि हवा का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 1। अब इस 1 से हम लोग सारे गैस को कंपेयर करेंगे। ठीक है, अगर 1 से कम किसी गैस का स्पेसिफिक ग्रेविटी है मतलब वो हवा से हल्का है, और अगर किसी गैस का स्पेसिफिक ग्रेविटी 1 से ज़्यादा है तो वो गैस भारी है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो ऑक्सीजन का स्पेसिफिक ग्रेविटी है 1.1, मतलब कि ये हवा से भारी होता है ऑक्सीजन। इसका परमिसिबल लिमिट, परमिसिबल लिमिट क्या होता है कि माइंस में इतना आपको रखना है। ये टॉपिक आपको ये बताता है कि इतना परमिट किया हुआ है कि इतना परसेंट आपको रखना है माइंस में। ठीक है, तो ऑक्सीजन आपको कम से कम 19% रखना है, क्योंकि ये माना गया है, ये देखा गया है कि साइंटिफिक स्टडी और रिसर्च के तहत कि कम से कम 19% ऑक्सीजन चाहिए ह्यूमन को अच्छे से एफिशिएंस होके काम करने के लिए। ठीक है, एफिशिएंटली काम करने के लिए, इसीलिए 19% रखना है माइंस के अंदर ऑक्सीजन का परसेंटेज। अब इसका कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं ऑक्सीजन का। इसका प्रॉपर्टीज होता है ये गैस कलरलेस होता है, कोई कलर नहीं होता है इसका, ऑर्डरलेस, कोई सुगंध नहीं होता है और कोई टेस्ट नहीं होता है। ठीक है, अब चलिए दूसरे गैस की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 1.5, मतलब ये हवा से डेढ़ गुना ज़्यादा भारी होता है। हवा का होता है 1 और कार्बन डाइऑक्साइड का होता है 1.5। ठीक है, अब आते हैं परमिसिबल लिमिट। कार्बन डाइऑक्साइड को कितना रखना है माइंस में, तो 0.5% से ज़्यादा नहीं रखना है माइंस में कार्बन डाइऑक्साइड को। ठीक है, अब इसका प्रॉपर्टीज देखते हैं। ये भी गैस ऑक्सीजन की तरह कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, कोई सुगंध नहीं होता है, लेकिन इस गैस का टेस्ट होता है, कड़वा टेस्ट होता है इसका, या फिर बोल सकते हैं कि एसिडिक टेस्ट होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन भी एक एटमॉस्फेरिक गैस है, आपको पता होगा। नाइट्रोजन का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 0.97, ये हवा से थोड़ा सा हल्का होता है। इसका प्रॉपर्टी क्या है, ये भी कलरलेस होता है, टेस्टलेस होता है और ऑर्डरलेस होता है। कोई कलर नहीं होता है इसका, कोई सुगंध नहीं होता है और कोई टेस्ट नहीं होता है। ठीक है, अब चलिए आते हैं हम लोग जो मेन माइन गैसेस है, जो एटमॉस्फेरिक गैसेस को छोड़ के जो माइंस गैसेस मिलते हैं उस पर आते हैं अब हम लोग। तो पहला गैस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट गैस है मीथेन, ठीक है। इसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि माइंस में अधिकतर एक्सप्लोजन, विस्फोट इसी गैस के कारण होता है, ठीक है। तो चलिए मीथेन को अब देखते हैं। मीथेन का अदर नाम है फायर डैम्प, इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं गरम गैस। कभी-कभी जीटी में ये क्वेश्चन पूछ देता है कि मीथेन को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो मीथेन को बोलते हैं गरम गैस। मीथेन का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 0.55, ये हवा से आधा होता है, ठीक है। जितना हवा का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 1, उससे जस्ट ये आधा है 0.55 मीथेन, ठीक है। आपको मैं ही हिंट दे दे रहा हूँ एक कि जो गैस हवा से हल्का होगा वो माइंस में ऊपर मिलेगा, रूफ पे मिलेगा, और जो गैस हवा से भारी होगा वो नीचे मिलेगा आपको फ्लोर पे, ठीक है। परमिसिबल लिमिट, इसका परमिसिबल लिमिट क्या है? परमिसिबल लिमिट इसका दो तरह से बांटा गया है। पहला तो है जनरल बॉडी ऑफ एयर, कोई सा भी जगह पे सामान्य वातावरण में 1.25% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए मीथेन, और रिटर्न एयर में 0.5, 0.75% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब रिटर्न एयर क्या होता है, तो माइंस में हम लोग मैकेनिकली बहुत सारा हवा अंदर भेजते हैं, तो वो हवा माइंस के अंदर मिल के बहुत सारा इम्प्योरिटीज से मिल के वो रिटर्न एयर के तरफ से होके बाहर निकलता है। तो उस रिटर्न एयर के पास मीथेन का जो परमिसिबल लिमिट है वो होता है 0.75% से वहाँ पे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि माइंस में बहुत सारा एक्सप्लोजन मीथेन के कारण होता है, तो आपको इससे ये बात का अंदाज़ा लग गया कि मीथेन एक एक्सप्लोजिव गैस है। तो इसका एक्सप्लोसिव रेंज क्या है, मीथेन कितना से कितना के बीच में रहेगा तो माइंस में एक्सप्लोजन होगा, तो 5.4 से 14.8% के बीच में रहेगा तो माइंस में एक्सप्लोजन होगा। बहुत सारे यूट्यूब में आपको ये मिलेगा कि मीथेन जब 9.6% रहता है तो सबसे खतरनाक एक्सप्लोजन होता है। मैंने ऐसा कोई बुक में देखा नहीं और मैं आपको वीडियो में वही चीज़ बताऊंगा जो मैं किसी बुक में देखा हूँ। बुक में मैंने देखा है कि 9% जब मीथेन रहता है तब सबसे खतरनाक एक्सप्लोजिव होता है। अगर आपको देखना है तो आप वॉल्यूम 2 डीजे देशमुख वॉल्यूम 2 का चैप्टर 5 का फर्स्ट पेज में ही देखिएगा, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब मीथेन का हम लोग प्रॉपर्टीज देखते हैं। मीथेन एक कलरलेस गैस होता है, कोई कलर नहीं होता है, कोई सुगंध नहीं होता है और कोई टेस्ट नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे है वाइट डैम्प। वाइट डैम्प का अदर नेम है कार्बन मोनोऑक्साइड, सीओ, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड। और इस गैस को हिंदी में बोलते हैं खूनी गैस। खूनी गैस क्यों बोला जाता है? क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड जब शरीर के अंदर जाता है तो ये खून को जमा देता है, क्लॉट कर देता है, इसीलिए इसको बोलते हैं खूनी गैस। इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है बिल्कुल नाइट्रोजन के जैसा 0.97, ठीक है। अब इसका परमिसिबल लिमिट क्या है कार्बन मोनोऑक्साइड का? 50 ppm। अब ppm क्या है? ppm होता है पार्ट्स पर मिलियन। इसका हम लोग यूज वहां करते हैं जहां पे परसेंटेज बहुत छोटा अमाउंट में होता है। जैसे यहाँ पे देखिए 0.005%, तो 0.005% बोलने से अच्छा आप बोलिए 50 ppm। अगर आपको ppm को परसेंटेज में चेंज करना है तो सिंपली आप 10,000 से इसको डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, एक और जीरो लगेगा, 10,000 से आप डिवाइड कर दीजिए ppm जितना भी है तो वो आपको परसेंटेज में मिल जाएगा। ये भी गैस एक्सप्लोसिव होता है मीथेन के जैसा।
तो कार्बन मोनोऑक्साइड का एक्सप्लोसिव लिमिट होता है 12.5 परसेंट से लेके 74 परसेंट, ठीक है। इसका प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। ये गैस कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, टेस्टलेस होता है, कोई इसका टेस्ट नहीं होता है, कोई सुगंध नहीं होता है, कोई कलर नहीं होता है, लेकिन ये गैस बहुत ज़्यादा पॉइजनस होता है, बहुत ज़्यादा जहरीला गैस है ये वाइट डैम्प, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे है हमारा ब्लैक डैम्प। अब ब्लैक डैम्प क्या होता है? व्हाइट डैम्प तो देख लिया हमने कि व्हाइट डैम्प होता है कार्बन मोनोऑक्साइड। ब्लैक डैम्प क्या होता है? तो ब्लैक डैम्प मिक्सचर होता है किसका किसका? Carbon dioxide plus excess nitrogen, बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ये मिक्सचर होता है ब्लैक डैम्प, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ देखते हैं। ब्लैक डैम्प का अदर नेम है, इसको आप बोल सकते हैं हिंदी में ठंडी गैस, ठीक है। और इसका आप प्रॉपर्टीज देखते हैं। ये कलरलेस होता है, कोई कलर नहीं होता है, और ऑर्डरलेस होता है, कोई सुगंध नहीं होता है, लेकिन इसका टेस्ट होता है। और टेस्ट कैसा होता है? बिल्कुल कार्बन डाइऑक्साइड के जैसा एसिडिक टेस्ट, क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है इस गैस में। देखिए ये मिक्सचर है कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन का, इसीलिए इसका टेस्ट एसिडिक होता है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट गैस की ओर जो है स्टिंग डैम्प। अब स्टिंग डैम्प क्या है भाई, नाम से तो कुछ नहीं पता चल रहा है। तो स्टिंग डैम्प होता है H two S, hydrogen sulphide, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में पोचा गैस और सड़ी गैस भी बोलते हैं। भला इसके साथ ये अन्याय क्यों, इसको क्यों हम पोचा गैस और सड़ी गैस बोलते हैं, ये आपको कुछ सेकंड में पता चलने वाला है, ठीक है। इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 1.18। किसी किसी बुक में या कहीं पे आपको यूट्यूब में इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.2 भी मिल जाएगा, ठीक है। तो दोनों में से दोनों सही है, कोई भी आप याद कर सकते हैं। इसका परमिसिबल लिमिट होता है 10 ppm। अब 10 ppm को परसेंटेज में चेंज करने के लिए मैंने बता दिया, तो 10 ppm को परसेंटेज में चेंज करके आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि स्टिंग डैम्प का परमिसिबल लिमिट परसेंटेज में कितना होगा, ठीक है। स्टिंग डैम्प भी एक्सप्लोसिव होता है, इसका एक्सप्लोसिव का रेंज होता है 4.3 से 45, इतने के बीच रहेगा तो ये एक्सप्लोजन होगा। इसका प्रॉपर्टीज देखते हैं, ये भी गैस कलरलेस होता है, लेकिन इसका स्मेल होता है। अब स्मेल कैसा होता है? रोटन एग, सड़ा हुआ अंडा या फिर सड़ा हुआ प्याज जैसा, इसीलिए इस गैस को बोलते हैं सड़ी गैस। और ये भी गैस व्हाइट डैम्प के जैसा बहुत ही ज़्यादा पॉइजनस है, लेकिन व्हाइट डैम्प से कम पॉइजनस है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट गैस की ओर जो है नाइट्रस फ्यूम। नाइट्रस फ्यूम नाम से भी आपको कुछ कुछ पता चल रहा होगा कि ये नाइट्रोजन है। हाँ तो बिल्कुल ये नाइट्रोजन ही है। ये कोई कोई कंपोनेंट होता है नाइट्रस फ्यूम में, जैसे NO nitrogen oxide, NO two nitrogen dioxide, N two O three nitrogen trioxide, ठीक है। इन सब कंपोनेंट को हम लोग मिला के बोलते हैं नाइट्रस फ्यूम। इसका अदर नेम है खांसी गैस। खांसी गैस इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जहाँ पे मौजूद होता है वहाँ पे पर्सन खांसने लगते हैं, तो ये एक सिंबल है। अगर कहीं से आपको कुछ लग रहा है कि गैस निकल रहा है और आपको वहाँ पे खांसी आ रहा है तो समझ जाइए अंडरग्राउंड में नाइट्रस फ्यूम निकल रहा है कहीं, तो इसको हम लोग बोलते हैं खांसी गैस। कंपोनेंट्स मैंने बता दिया, नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ट्राईऑक्साइड। अब इस गैस का स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना है? स्पेसिफिक ग्रेविटी है इसका 1.5 nine, ठीक है। परमिसिबल लिमिट है फाइव पीपीएम। अब इसका प्रॉपर्टीज देखते हैं। प्रॉपर्टीज, अब यही एक गैस है जिसको हम लोग कलर के थ्रू पहचान सकते हैं माइंस में। तो इसका कलर क्या है? इसका कलर है रेडिश ब्राउन कलर, लाल कलर, लाल कलर या फिर भूरा भूरा टाइप एक कलर होता है, जैसे ईंटा का कलर होता है, ब्रिक का, उस कलर का ये दिखता है। स्मेल भी इसका होता है चोकिंग स्मेल, तीखी गंध होता है इसका। और ये गैस बिल्कुल स्टिंक डैम्प और कार्बन मोनोऑक्साइड के जैसा पॉइजनस भी होता है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट गैस की ओर। नेक्स्ट हमारा इंतजार कर रहा है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन देखते हैं। हाइड्रोजन के बारे में तो आपको कुछ ना कुछ पता जरूर होगा। हाइड्रोजन माइंस में जितने भी गैसेस मिलता है, इधर वो एटमॉस्फेरिक हो या नॉर्मल माइंस गैस हो, ये गैस सबसे हल्का होता है, zero point zero six nine इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी से आपको पता चल रहा होगा। अब इसका कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं। ये एक्सप्लोसिव होता है ये भी गैस, और इसका एक्सप्लोसिव लिमिट सबसे ज़्यादा वाइड होता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है। फोर परसेंट से सेवेंटी फाइव परसेंट के बीच में हाइड्रोजन रहता है तो वो एक्सप्लोड होता है। अब इसका कुछ प्रॉपर्टी देखते हैं। ये गैस कलरलेस होता है, ठीक है, टेस्टलेस होता है और ऑर्डरलेस होता है। इसका कोई टेस्ट नहीं होता है, कोई सुगंध नहीं होता है और कोई कलर नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट गैस सल्फर डाइऑक्साइड। अब हाइड्रोजन सबसे हल्का गैस था तो ये उसका कंपटीशन में आ गया। ये गैस सबसे भारी गैस होता है, ये हवा से लगभग दुगुना होता है, 2.2 इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है सल्फर डाइऑक्साइड का। परमिसिबल लिमिट इसका होता है फाइव पीपीएम, ठीक है। इसका आप कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं। इसका प्रॉपर्टीज है, इसका स्मेल होता है बर्निंग सल्फर के जैसा, कोल टार नहीं होगा, कोल टार को आप मत देखिएगा, बर्निंग सल्फर के जैसा इसका स्मेल होता है, ठीक है। और ये भी गैस पॉइजनस गैस होता है, सल्फर डाइऑक्साइड भी एक पॉइजनस गैस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गॉब स्टिंग। गॉब स्टिंग का दूसरा नाम है आग की गैस, ठीक है। इसको माइंस में आग की गैस नाम से जाना जाता है। ये गैस कोई कोई गैस का मिक्सचर होता है। कौन कौन सा गैस? तो carbon dioxide, carbon monoxide type का कोई कोई गैस का ये गैस मिक्सचर होता है। अब इसका प्रॉपर्टी देखते हैं। ये प्रॉपर्टी इसका ये है कि ये गैस बहुत ही ज़्यादा पॉइजनस होता है और ये कोल तार जैसा स्मेल करता है, ठीक है। समझ में आ गया आपको। आगे बढ़ते हैं, आफ्टर डैम्प। नाम से आपको पता चल रहा होगा आफ्टर डैम्प। सिंपली ये गैस उस टाइम मिलता है माइंस में अधिकतर जब फायर डैम्प एक्सप्लोजन हो जाता है, उसके बाद ये गैस निकलता है। फायर डैम्प एक्सप्लोजन क्यों होता है, कैसे होता है, कितना परसेंट पे होता है, कौन कौन सा फैक्टर उसको गवर्न करता है, इस पे, इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अब इसका ये गैस भी कोई कोई गैस का मिक्सचर होता है, तो कौन कौन gas? Carbon monoxide, methane, hydrogen, nitrogen, इन सबों सभी गैस का ये मिक्सचर होता है आफ्टर डैम्प, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब मैं एक चार्ट तैयार किया हूं जिससे आपको पता चलेगा कि कौन-कौन गैस का स्मेल होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला गैस है जिसका स्मेल होता है स्टिंग डैम्प, उसके बाद गॉब स्टिंग, फिर सल्फर डाइऑक्साइड, उसके बाद चौथा गैस है नाइट्रस फ्यूम। इन चार गैस का स्मेल होता है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सा गैस एक्सप्लोसिव होता है नेचर में। तो एक्सप्लोसिव गैस होता है मीथेन, उसके बाद होता है स्टिंग डैम्प एच टू एस, फिर होता है हाइड्रोजन और फिर होता है वाइट डैम्प। ये चारों गैस बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोसिव होता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि गैस से रिलेटेड आप सारे क्वेश्चन का आंसर आप इजीली कर सकते हैं, उसका एक्सप्लोसिव लिमिट, उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी, उसका परमिसिबल लिमिट, ठीक है। इन केस अगर इन सारे टॉपिक में आपको कोई डाउट है, किसी भी गैस में कोई डाउट है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप इन्फॉर्म कीजिए, ठीक है। टिल then, जय हिंद।